हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम वीर है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले टाइप टू डायबिटीज़ मेलेटस में यूज़ होने वाली tablet Glimestar P M two tablet, जो कि डॉक्टर के द्वारा रिकमेंडेड किया जाता है और इसको मैनकाइंड फार्मा एलटीडी के द्वारा बनाया जाता है। इसके अंदर दवाई की बात करूँ तो glimepiride two M G, metformin five hundred M G, pioglitazone fifty M G रहता है। एक सौ उन्नीस रुपये का ये दस गोली का पूरा स्ट्रिप रहता है, जो कि ट्रीटमेंट करता है टाइप टू डायबिटीज़ मेलेटस में इसको यूज़ किया जाता है। तो इस वीडियो में मैं इसका यूजर्स, बेनिफिट, साइड इफेक्ट, कैसे यूज होता है, ड्रग कैसे काम करता है, सेफ्टी एडवाइस क्या रखने का है, डोज में सुझाव तो कैसे लेने का है और इसका सब्स्टिट्यूट कौन कौन सा अवेलेबल है, तो वो सब बातें इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा ताकि आपको इसके बारे में संपूर्ण जानकारी मिल सके। तो ये वीडियो केवल एंड केवल मेडिकल स्टूडेंट और हेल्थ केयर स्टूडेंट के एजुकेशन पर, तो कोई भी मेडिसिन से कोई भी दवाई लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर ले। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद। Glimestar P two tablet जो कि बनाई जाती है मैनकाइंड फार्मा एलटीडी के द्वारा बनाई जाती है। Glimepiride two M G, metformin five hundred M G and pioglitazone fifteen M G रहता है। एक सौ उन्नीस रुपये का ये दस गोली का पूरा स्ट्रिप रहता है। ये टैबलेट जो कि ट्रीटमेंट करता है टाइप टू डायबिटीज़ मेलेटस के लिए। और अगर आप इसको ज़्यादा ले रहे हो, डॉक्टर की सलाह से नहीं ले रहे हो, कंटिन्यूसली ले रहे हो, तो कुछ साइड इफेक्ट हो सकता है, जैसे कि हाइपोग्लिसीमिया हो सकता है, हेडेक हो सकता है, नोजिया हो सकता है, डायरिया हो सकता है, डाइजीनेस हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकता है, low number of red blood cells हो सकता है और वीकनेस हो सकता है और सीनस इन्फेक्शन हो सकता है। तो जब भी इसको ले तो डायबिटोलॉजिस्ट के डॉक्टर की सलाह से जितना डोज और ड्यूरेशन बोले तो उतना ही ले और इसका फिक्स टाइम और फिक्स डोज रखे ताकि बेटर रिजल्ट मिलेगा। तो इसके अंदर तीन दवाई डाली गई है, ग्लिमप्रेड, मेटफॉर्मिन है, पियोग्लिटाजोन्स डाला गया है, जो कि क्या करता है कि कंट्रोल करता है बेटर ब्लड शुगर के अंदर और डील करता है not effectively. Glimepiride जो कि एक सल्फोनाइलयूरिया है जो कि बढ़ा देता है इंसुलिन को पैंक्रियास के अंदर, जिससे ग्लूकोज की मात्रा कम होती है। मेटफॉर्मिन एक बाइग्लुनाइड है जो कि ग्लूकोज का लीवर के अंदर प्रोडक्शन बढ़ा देता है, जिससे ऑब्जॉर्प्शन कम हो जाता है और सेंसिटिव इंसुलिन बढ़ जाता है। पियोग्लिटाजोन से एक थियोलोडाइन है जो कि क्या करता है कि बढ़ा देता है इंसुलिन सेंसिटिविटी को। तो ऐसा काम करता है ये टैबलेट। तो इस टैबलेट के बारे में अगर आपको कुछ भी डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, अदरवाइज जो डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी है वहाँ पे पूछ सकते हो। चैनल पे और वीडियो पे पहली बार आप विजिट किए हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है उसको दबाएं ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो upload करूँ तो आप तक एक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।